अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और ये लाल लाल क्या है, ये इतना आज रेड रेड ही क्यों दिख रहा है, ये सबको आपको ये सब कुछ पूरा व्लॉग देखोगे तब पता चलेगा। तो जैसे कि सुबह की शुरुआत हो गई थी और सुबह की शुरुआत के साथ साथ ना ये पंछियों को मुझे बाहर निकालना होता है, क्योंकि अगर इनको थोड़ी देर भी अगर हम अंदर रखते हैं ना तो ये लोग बहुत परेशान करने लग जाते हैं। जितने भी हम जितने भी बजे उठते हैं ना उतने बजे ही इनको बाहर निकालते हैं हम लोग, चाहे कितना भी टाइम हो।
आजा आजा। आ बिट्टू। समीर चलाना सीख गया गाड़ी।
<laughs> अपने पापा के जैसी।
है ना समीर, गाड़ी चलाना सीख गया बेटा?
हाँ पापा चलाते बोलना, मैं भी चलाऊंगा अब गाड़ी, है ना। पापा गाड़ी पे जाते तो पापा के साथ लेके चलो बोल।
समीर गाड़ी चलाना सीख गया, देखो बोला तालाब के किनारे किनारे लेके जाता है।
<laughs> किनारे किनारे कार कार किनारे
तालाब के किनारे किनारे लेके जाता है।
<laughs> उल्टा दिया गाड़ी को तो तूने पूरा पलटा दिया। <laughs> दे चलाना सीख गया बोलते, इतने जल्दी कोई ड्राइवर ही सीख गया तो हो गया। ड्राइवर बनना आसान है क्या बोलना पापा? मेरी चोच कितने, मेरे पैर कितने, आ?
गाड़ी चला समीर, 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 आ बेटा इधर आ, हम आ बेटा,
<laughs> नहीं आता।
आजा बेटा,
खाना खाने के बाद ऐसे थोड़ी देर रुको बोलोगे तो नहीं रुकेंगे, और इनसे बात करने के लिए बराबर रुकते।
आजा,
जलन होती है तुम लोगों से कभी कभी।
आ बेटा, गाड़ी चला, गाड़ी चला, गाड़ी चला, चलो।
हाँ तो अब इनका कैसा था कि सुबह में इनका नाश्ता वगैरह हो गया। मैं नॉर्मली कभी कभार थोड़ा लेट भी उठ जाती, लेकिन जिस दिन इनको जाना होता है, मैं क्या हर, हर एक लेडीज़ के बारे में ही बता रही, जब हस्बैंड काम पर जाने वाले रहते हैं तो हम लोगों का ये होता है कि नहीं यार सुबह जल्दी उठना है, तैयारी करनी है इन लोगों की, इनको सब कुछ निकाल के देना है, खाना पीना करना है इन लोगों का। एक बच्चे की तरह नहीं क्या हम हाउस वाइफ को अपने हस्बैंड की बच्चों की टेंशन होने लग जाती है, यार कैसा कैसा जल्दी जल्दी करे, कहीं भूखे ना निकल जाए। ये हर हाउस वाइफ के साथ में होता है, तो मेरे साथ में भी कुछ ऐसा ही होता है। तो ये चले गए थे अपनी गाड़ी पर। अब ये गाड़ी पर चले गए, मेरे घर के काम तो जैसे कि वैसे ही रखे रह गए, क्योंकि मुझे काम करके बाहर भी जाना था और आज बहुत बिजी डे था मेरा, क्योंकि सारे काम नहीं किया मुझे अकेले को करने होते हैं ना, तो मुझे थोड़ी सी कभी-कभी प्रॉब्लम होने लग जाती। कभी-कभी ऐसा लगता है कि यार नहीं करना है मुझे, ऐसा वाला काम हो जाता है। तो यहाँ पर भुनी मछली बनाई थी मैंने, तो वही भुनी मछली का सालन था, रात का ही बनाया हुआ। तो इनको जैसी ऐसी चिकन है, मछली, ये सारी चीज़ें रहती है ना, तो नाश्ते में वही कर लेते हैं वो, क्योंकि फिर दूसरी अगर मैं सब्ज़ी बनाऊंगी भी तो सब्ज़ी तो खाएगी नहीं है, तो इससे बेहतर है कि जो सब्ज़ी है तो यही वाली, मतलब अगर चिकन है, मछली है, ये सारी चीज़ें तो खा लेते तो खा लेंगे। और चाय भी बना के दी थी इनको, और मैंने <laughs> जल्दी जल्दी के चक्कर में ना गंज को पूरा ही जला दी थी। यही सिस्टम होता है।
अब क्या हुआ है कि जो पंछियों के लिए ये लेकर के आए थे मतलब जो गाड़ी और लूडो तो वो लूडो ना पंछी इतने अच्छे से खेलते रहते हैं और गाड़ी को भी इतने अच्छे से चला रहे हैं। वो पता है क्या कभी कभी हमारे को क्या होता है, हमारे हस्बैंड जता नहीं पाते या बाप एक बच्चे को जता नहीं पाता। हम लोग कैसा है, लेडीज़ होती है ना, ये पट से बोल देती है, यार हमको तुमसे प्यार है या फिर हम आपकी बहुत केयर करते हैं। मतलब ये सारी बातें हम लेडीज़ लोग बोल देते, चाहे बच्चों को हो, हस्बैंड को हो, बट हस्बैंड ना और पापा लोग ये बात हमको बोल नहीं सकते, वो अपनी मोहब्बत अपने दिल में ही छुपा करके रखते हैं। तो इनका भी ऐसा ही काम है, जैसे कि मछली के लिए नहीं कि अभी ये लाइट लेकर के आए, लाइट इन्होंने अपने हाथ से खुद फिट किए, क्योंकि नहीं किया उनको लग रहा था कि मछली की में अगर लाइट नो लाइट लगा हुआ तो था नहीं, उन्होंने दस या पंद्रह रुपए का कुछ लाइट लेकर के आए, इसमें फिट किए कि इनको अच्छा लगेगा, जैसी लाइट वगैरह दिखेगा तो मछली को भी ऐसा लगेगा कि हाँ हम अच्छे हैं करके। तो ये सारी चीज़ें ना वो करते रहते हैं पंछियों के लिए, जैसे छोटे बच्चों के लिए हम कुछ चीज़ लेकर के आते हैं ना, वैसा गाड़ी पर से आएंगे तो पंछियों के लिए भी कुछ ना कुछ लेकर के आते हैं वो। उनका ये नहीं होता कि जैसा मैं भी खुद वेट करते रहती, यार ये आएंगे मेरे लिए क्या लेकर के आ रहे हैं, छोटे बच्चों की तरह दौड़ती हूँ, क्या लाया आपने आज, चाहे वो कुछ भी लेकर के आए, और कभी नहीं लेकर के आए तो हम बोलते हैं आज कुछ नहीं लाया आपने, तो इनका होता कि हाँ नहीं लेकर के आया आज, मैं कभी कभी छुपा भी देंगे दिखाने के लिए मैंने कुछ नहीं लाया करके, फिर बाद में बताते कि हाँ ये लेकर के आया। अब ये हो गया, मतलब हर किसी का प्यार जताने का तरीका अलग अलग होता है, बट हम लोग ने क्या, जो लेडीज़ लोग होती है ना, हम माइंड में बैठा लेती है कि नहीं अगर कोई अपनी फीलिंग्स हमको नहीं बता रहा है तो शायद ये हमारे, इनके दिल में हमारे लिए कुछ नहीं आई है या फिर ये हमारी परवाह नहीं करते, तो ऐसा कुछ नहीं होता है। क्योंकि जब पता है हमको कोई तकलीफ़ होती है ना, तो हमसे ज़्यादा तकलीफ़ ना हमारे हस्बैंड होते हैं, हमारे पापा होते हैं, उनको होती है, बट वो जता नहीं पाते, ये बात हो जाती। तो वो बोलते हैं ना, लेडीज़ को हर बात बोल देने की आदत होती है, आदमियों को नहीं होती है। तो इसका बिल्कुल भी गलत मतलब ना निकाला करे कि नहीं हमारे मतलब हमारे इज़्ज़त इन लोगों के नज़रों में कुछ नहीं आ करके। करते हैं, बहुत परवाह करते हैं ये लोग भी हमारी, बट क्या करेंगे, आदमी का दिल ही ऐसा होता है। तो यही पंछियों को मैं नहला वहला करके ना इनको रख चुकी थी बाहर में, और बाहर रखने के बाद में कैसा रहता है मेरा, ये जो इनका सामान है ना, पहले मैं वो सुखा देती हूँ, सुखाने के बाद ही ना मैं इसमें दाना डालती, क्योंकि दाना वरना चिपक जाता है यहाँ पर। तो इनको अच्छे से सूखने के बाद ही ना मैं अंदर लेकर के जाऊँगी, क्योंकि जो लूडो का, जैसे मैंने बताई आपको, ये लूडो वाली की चेन है जो इनके लिए लाए थे। इनसे बात करते रहते ना, मुझे कभी कभी जलन फील होने लग जाते है, यार इनके लिए इतना देर रुकते हैं, इनसे इतनी बातें करते हैं और मुझसे नहीं करते। तो मुझे होता कभी कभी, हालांकि ये पंछी, इनसे क्या ही जलन महसूस होनी चाहिए, बट वो उनके साथ में वो आ, कैसा है कि वो पंछी है, उनको बोलना नहीं आता, वो कैसे इतने मासूम दिखते हैं, ऐसा इनको लगता है। तो आते साथ खाना खाने बैठेंगे तो भी इनको लेकर के बैठेंगे, आ, कुछ बात करने सुबह में उठेंगे तो बराबर इनसे बात करेंगे, इनका ये काम होता है।
और ये सब करने के बाद ना मुझे बताई ना जैसे कि मुझे बाहर भी जाना है करके तो मैंने सब कुछ पूरा ओके कर दी। जस्ट मेरे कपड़े घड़ी करने के रह गए हैं तो ये नहीं किया। मैंने सोची कि चलो मैं आकर के कर लूँगी इसको, अभी इतना अर्जेंट नहीं आ, क्योंकि जब हमको अर्जेंट होता है कहीं जाना तो सबसे पहले हमको वो काम करना ज़रूरी होता है। तो मैंने सब कुछ सब कुछ जो भी सामान थे ना मैंने वो अपने जगह पर रख दी थी कि मुझे आने के बाद में ना थोड़ा सा और ज़्यादा काम ना बढ़े करके। लेकिन मेरे साथ मसले जो है ना वो हमेशा होते हैं। कभी कभी वो बोलते हैं ना कोई कोई दिन हमारे काम के लिए नहीं होता तो वैसा वाला सिस्टम हो जाता। तो खैर मैंने फटाफट से फटाफट से अपना सब कुछ काम कर ली और अब मुझे जाना था तो मैंने सोची कि पहले मैं स्कूटी वगैरह निकालती और फिर निकलती करके। लेकिन यहाँ पर मसला ये हो गया कि यहाँ चले गई लाइट। अब लाइट चले गई, मुझे थोड़ा सा पानी भरने का था पीने का, तो मैं पीने का पानी भर नहीं पाई। मैंने सोची कि चलो मैं आकर के बाद में कर लूँगी, पहले मुझे जहाँ जाना है मैं वहाँ चले जाती करके। तो मैं निकली थी यहाँ पर जाने के लिए और अब देखिए यहाँ पर मैं जहाँ जा रही थी ना वहाँ पर पूरी ग्रीनरी थी और बहुत अच्छा लगा और मुझे गर्मी की वजह से पानी की प्यास लगी थी तो मैं यहाँ पर पानी पीने के लिए रुक गई थी थोड़ी देर के लिए और अकेले ही गई थी, कोई नहीं गया था ऐसा साथ में कि गाड़ी इतने दूर चलाना है तो भी अकेले ही जाओ वाला काम है। तो आप लोगों को व्लॉग पसंद आया होगा। अल्लाह हाफिज़।